हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आपका आठवीं कक्षा गणित के इस वीडियो लेक्चर में। इस वीडियो में हम पाठ 11 चतुर्भुज की रचना के अंतर्गत प्रश्नावली 11.2 के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। प्रश्नावली 11.2 के जो प्रश्न है वो द्वितीय प्रकार के चतुर्भुज रचना के अंतर्गत आते हैं, जिसमें हमें तीन भुजाएँ व दो विकर्ण दिया हुआ होता है। कहने का मतलब यहाँ पर आपको पाँच जानकारी दिया रहेगा, लेकिन उनमें जो है कि तीन जो है कि भुजाएँ रहेंगी और जो है कि दो विकर्ण रहेंगे। उसके आधार पर हमें क्या करना है, चतुर्भुज की रचना करना है। प्रश्नावली ग्यारह दशमलव दो में टोटल तीन प्रश्न हैं और प्रत्येक प्रश्न को सॉल्व करने के लिए लगभग 10 से 15 मिनट लग जाता है, ठीक है। तो ये जो वीडियो है थोड़ा लंबा हो जाएगा, आप लोग वीडियो को पूरा देखना, ध्यान से देखना और जो भी बारीकी में बताऊंगा उसको नोट करते जाना और जब आप लोग रचना करोगे तो वो गलती मत करना। पिछले कुछ दिनों से मैं वीडियो नहीं डाल पा रहा था रेगुलर बेसिस पे, उसका कारण ये है कि थोड़ा सा पेरेंटहुड में, मतलब कि मेरा जो बच्चा हुआ है तो उसकी देखभाल में थोड़ा ज़्यादा ही बिजी हो गया था। इसके साथ ही स्कूल का कुछ काम कर रहा था, उसमें बिजी हो गया था, तो मैं रेगुलर बेसिस पे वीडियो नहीं डाल पा रहा था। हो सकता है कि आप लोग कुछ लोग मतलब गुस्सा गए होंगे कि इनके वीडियो को हम देख रहे हैं तो ये वीडियो ही नहीं बना रहा है, तो ऐसा मत कीजिएगा। आप लोग मेरे साथ पढ़िए, पूरा पढ़ेंगे, है ना। और अभी दिसंबर तक जो है कि यदि हम रेगुलर स्कूल में पढ़ते तो हमको यही ग्यारहवां पाठ तक ही पहुँचे रहते, पूरा कंप्लीट नहीं होता है। तो यहाँ पर भी वही स्थिति है, जैसे कि आप रेगुलर स्कूल में पढ़ते थे ना, उसी तरीके से ये कंप्लीट हो जाएगा इस साल के लास्ट तक। तो मेरे चैनल के साथ बने रहना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लो यार, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। चलो प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम पहला नंबर का प्रश्न को देखते हैं। पहला नंबर का प्रश्न में क्या बोलता है, एक चतुर्भुज ए बी सी डी की रचना कीजिए जिसमें ए बी चार सेंटीमीटर, बी सी तीन सेंटीमीटर, ए डी तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, विकर्ण ए सी पाँच सेंटीमीटर और बी डी बराबर चार सेंटीमीटर हो, सी डी भुजा को नापिए। देखो यहाँ पर आपको पाँच चीज़ों के बारे में जानकारी दी गई है, ठीक है। तीन भुजाएँ हैं, पहला, दूसरा और तीसरा, और आपको दो विकर्ण दिया है ए सी और बी डी, ठीक। तो यहाँ पर जो कुल पाँच जानकारी कम से कम होनी चाहिए वो वाला जो क्राइटेरिया है वो यहाँ पर पूरा कर रहा है। लेकिन एक और क्राइटेरिया जो हम चेक कर रहे थे, यदि आप लोग पिछला जो वीडियो है इस पार्ट का उसको देखे होंगे तो आपको पता होगा कि जो छोटी भुजाएँ हैं उनका जो योगफल होता है वो जो सबसे बड़ी भुजा है उनसे बड़ी होनी चाहिए।
उसको यहाँ पर हम चेक नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर चारों भुजाओं की लंबाई आपको नहीं दी गई है, तो उसमें ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। देखो क्या है, जो भी प्रश्न हमारे बुक में दिया हुआ होता है प्रश्नावली में कि इसको रचना कीजिए बोल के, है ना, तो वो ज़्यादातर रचना हो सकते हैं, ठीक है, इसमें हमको डाउट नहीं करना है और सीधा रचना करने बैठ जाना है। आपको बस इतना देखना है कि यहाँ पर पांच जानकारी दिया हुआ है कि नहीं दिया हुआ, ठीक है। अब चलो भाई इसमें अपन आगे हल करना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले तो आपको हल लिखना है, ठीक है, फिर जो भी जानकारी दिया है उसको आपको लिखना है। दिया है चतुर्भुज, ये चतुर्भुज है, ओके, चतुर्भुज ए बी सी डी में, इस तरीके से। उसके बाद जो जानकारी यहाँ पर दिया हुआ है ना उसको आपको लिख देना है। ए बी बराबर चार सेंटीमीटर, ठीक है, बी सी बराबर तीन सेंटीमीटर, ए डी बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। फिर उसके बाद क्या है भाई, यहाँ पर ए सी, ठीक है, ए सी कितना दिया है, पाँच सेंटीमीटर दिया है, और बी डी, बी डी बराबर कितना दिया है, चार सेंटीमीटर। तो आपको इस तरीके से लिख लेना है। इसके बाद क्या करना रहता है, देखो अब ये जो भी जानकारी है आपने यहाँ पर अच्छे से लिख ली है, ओके। इसके बाद अपन को चाहिए रहता है रफ चित्र बनाना। क्या चाहिए रहता है, रफ चित्र बनाना। अभी तक जितने भी हमने सॉल्व किए हैं सब में ये सब किए हैं, तो आपको ये चीज़ें अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है, कि रफ चित्र क्या होता है, ओके। रफ चित्र को क्या करते हैं, हम साइड में बनाते हैं, अपना जो कॉपी होता है उसके साइड में कहीं पर हम बना लेते हैं छोटा सा रफ चित्र। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, एक सिंपल सा चतुर्भुज बना लेते हैं, ऐसी कोई स्केल की जरूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पर जो भी आपको सबसे पहले जो भुजा दिया रहेगा, जैसे यहाँ पर ए बी भुजा है तो उसको आपको नीचे लिखना है, ठीक है। ये वाली जो भुजा होती है ना, इसको हम आधार भुजा बोलते हैं। तो जो आपको पहला भुजा दिया रहेगा उसी को आपको आधार बनाना है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर इसकी लंबाई को भी लिख लो, ओके। इसके बाद बी के बाद क्या आ जाएगा, सी, और सी के बाद क्या आ जाएगा, डी। इसको कैसे लिखना है, देखो ए के बाद बी है, बी के बाद सी है, ए सी के बाद डी है, तो इसको चक्रीय क्रम में लिखना है, ठीक है। ए के बाद बी, बी के बाद सी, सी के बाद डी। और यहाँ पर जो लंबाइयाँ आपको दी गई है भुजाओं की, उसको भी लिख लेना है। जैसे कि बी सी आपको तीन सेंटीमीटर दिया है तो यहाँ पर हम तीन सेंटीमीटर लिख लेते हैं। फिर उसके बाद ए डी तीन दशमलव पाँच दिया है तो उसको भी लिख लो यहाँ पर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। सी डी की लंबाई अपन को नहीं दिया, इसको तो अपन को प्राप्त करना है, ठीक है।
और इसके बाद अपना जो विकर्ण है उसको भी यहाँ पर हम दर्शा लेते हैं ए सी, ठीक है। और कौन सा विकर्ण दिया है, बी डी। दो ही ठोक तो विकर्ण बनेगा यार, है कि नहीं, ए सी और बी डी। तो इसकी जो लंबाइयाँ हैं उसको भी हम यहाँ पर क्या कर लेते हैं, पॉइंट आउट कर लेते हैं। पॉइंट आउट करने का मतलब क्या होता है, यहाँ पर दिखाना होता है, ठीक है। तो अपना जो ए सी भुजा है उसकी लंबाई है पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे लिख लिया। और जो बी डी है उसकी लंबाई है चार सेंटीमीटर, तो मैं इसको लिख लेता हूँ ऐसे। तो अपन को क्या है ना, क्या कंफ्यूजन नहीं होगा। देखो ये आपका ए सी के लिए पाँच सेंटीमीटर, बी डी के लिए चार सेंटीमीटर, तो जो लाइन है उसी के सीध में यदि हम लिख लेते हैं तो कोई कंफ्यूजन नहीं होता है। अब अपन को क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप है सीधा सीधा रचना करना, ठीक है। यहाँ पर आपके जो रफ चित्र है वो आपका हेल्प करेगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले यहाँ पर हम रफ चित्र लिख देते हैं। क्या लिख देंगे, रफ चित्र। ऐसा करने से क्या फायदा होगा, ऐसा करने से फायदा ये होगा कि जो चेक करने वाला है उसको ये पता चल जाता है कि ये वाला आपका रचना नहीं है, ये रफ चित्र है और नीचे में रचना की गई है, ठीक है। तो इसको आपको फॉलो करना है। उसके बाद चलो अब क्या करते हैं, अपन रचना शुरू करते हैं। देखो जब भी आप रचना करेंगे ना तो इस चीज को याद रखना कि आपको रचना पेंसिल से करना है, ठीक है। किसी भी वीडियो में जो वीडियो बनाने वाला रहता है वो वीडियो अच्छा दिखे ऐसा कह के क्या करता है वो आ, स्केच पेन को यूज कर लेता है, पेन को यूज कर लेता है। लेकिन किसी भी पेपर में आपको रचना करने के लिए पेंसिल ही अलाउ रहता है, तो आपको पेंसिल का यूज करना है, ठीक है। मैं इसको थोड़ा ऐसे रख लेता हूँ ताकि मुझे रचना करने के लिए पर्याप्त जगह मिल जाए। एक्चुअल में मैं चित्र देखकर रचना करने वाला हूँ, तो ये जो लिखा हुआ है उससे मेरे को ज़्यादा लेना देना नहीं है, ठीक है। तो मैंने क्या कर लिया, इस तरीके से अपना रख लिया कागज को, ठीक है। आपको रफ चित्र सामने दिख रहा होगा। सबसे पहले कौन सा भुजा बनाना रहता है, जो हमारा आधार वाला भुजा रहता है ना उसी को बनाना रहता है, ठीक है। यहाँ पर आधार भुजा कौन सा है, ए बी भुजा अपना आधार भुजा, क्योंकि ये नीचे में है, ठीक। तो अपन इसको बनाने वाले हैं। तो ए बी भुजा कितने सेंटीमीटर का है, चार सेंटीमीटर का है, ठीक है। तो अपन करेंगे क्या, देखो ये जो अपना चार वाला पॉइंट है, है ना, उसको देखकर आपको बनाना है, ठीक है। वहां पर ऐसा मार्किंग कर लेना। और ये जो आपका जीरो वाला पॉइंट है यहाँ पर, ये यहाँ पर भी आपको मार्किंग कर लेना है, ठीक है। और फिर इसको क्या करना, मिला देना, ठीक है। सिंपल सा ये रेखाखंड रचना करना तो यार आप छठवीं कक्षा से कर रहे हो, क्या पता पांचवी से भी सीखे होगे। अब मैं पांचवी कक्षा को नहीं पढ़ाता ना तो मुझे नहीं पता, ठीक है। तो छठवीं कक्षा से अपन रेखाखंड बनाना तो सीख ही जाते हैं। तो ये हो जाएगा। इसके।
ये ए हो गया, ये बी हो गया, आपका चार सेंटीमीटर है, यहाँ पर मैं चार सेंटीमीटर। अब अपन जो है कि यहाँ पर ध्यान दो, सी पॉइंट के लिए ए से सी तक का दूरी पता है, ठीक है, और बी से सी तक का दूरी पता है, इसका मतलब हम सी को प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर ध्यान दो डी के लिए ए से डी तक का दूरी पता है तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ठीक है, और बी से डी तक का दूरी भी पता है चार सेंटीमीटर है बल्कि, इसका मतलब हम डी को भी प्राप्त कर सकते हैं। अब पहले किसको प्राप्त करें, देखो जब अपन चतुर्भुज का नाम लेते हैं तो कैसे लेते हैं, ए के बाद बी, बी के बाद सी, सी के बाद डी। तो बाय डिफॉल्ट सी पहले आ रहा है, इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ, सी को पहले प्राप्त कर रहा हूँ। वैसे यदि आप डी को पहले प्राप्त कर लो तो भी आपका रचना बन जाएगा, क्योंकि आप बाद में सी को प्राप्त कर सकते हो। लेकिन ये आपका फंडा है और मेरा फंडा ये है कि सी बोलने में पहले आ रहा है और सी को मैं पहले प्राप्त कर सकता हूँ, तो मैं सी को ही पहले प्राप्त करूंगा, ठीक है। तो अब क्या करना है, देखो ए से सी तक का जो दूरी है वो कितना है, पाँच सेंटीमीटर है। इसका मतलब मुझे अपना जो प्रकार है उसको कितना फैलाना पड़ेगा, पाँच सेंटीमीटर तक फैलाना पड़ेगा। और फिर अपना जो डिवाइडर है उसको यहाँ पर रखेंगे, एक को रखना है अपन को पाँच में, ठीक है, इस तरीके से पाँच में रख लेना है। और इसका जो पेंसिल वाला हिस्सा है उसको कहाँ पर रखेंगे, जीरो में। तो करना क्या है, देखो डिवाइडर का जो नोक है उसको पाँच में रख लेना है ना, और जो अपना पेंसिल का नोक है उसको कहाँ पर रखेंगे, जीरो में रखना है। तो इस तरीके से आपको फैलाना है, ठीक है। अरे यार ऐसे आपको त्रिज्या लेना सिंपल सा चीज है, आप जानते होंगे, है ना, तो ऐसे रखना, ठीक है। और फिर देखो ए से अपन को क्या करना है, चाप काटना है। तो ये जो नोक है उसको कहाँ पर रखोगे, ए में रखोगे ना, ए को केंद्र मानोगे, ठीक है। तो ऐसे केंद्र मान के रखना है और उसके बाद यहाँ पर ऐसे आपको चाप काटना है, ठीक है। अब देखो आपको एक ही बार करना है, ओके। यहाँ पर आपको वीडियो में नहीं दिख रहा है ऐसा सोच के मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, दो बार कर रहा हूँ ताकि ये थोड़ा स्पष्ट रूप से दिख सके। अब क्या करना है अपन को, बी से तीन सेंटीमीटर का त्रिज्या लेके चाप काटना है। अब मैंने ऐसा क्यों किया, मैंने बी से डी वाला जो दूरी है उसको क्यों नहीं लिया, क्योंकि पहले अपन को सी प्राप्त करना है, तो सी से रिलेटेड जो भी काम करना है उसको पहले करना है ना, है ना। ए से हमने पांच सेंटीमीटर त्रिज्या का चाप काटा, अब बी से तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का चाप काटेंगे तभी तो सी मिलेगा, ठीक है। तो एक चीज के लिए जो भी करना है उसको पहले करना है, उसके बाद दूसरे के लिए जो भी करना रहता है उसको करते हैं, ठीक है। तो अगेन स्केल को ऐसे रखना है, अपन को यहाँ पर तीन सेंटीमीटर का दूरी लेना है, तो यहाँ पर इसको मैं क्या करता हूँ, नोक को तीन में रखता हूँ, ठीक है। और फिर इसको मैं जीरो में ला देता हूँ इस तरीके से, ओके। इस तरीके से ये फैल जाएगा, ठीक है।
देखो यार क्या बोले इसमें, थोड़ा सा पीछे कर देता हूँ, वीडियो में पीछे दिख रहा है और रियलिटी में आगे है, ओके। तो इस तरीके से आपको अपना स्केल में नापना है, ठीक। फिर उसके बाद यहाँ पर रखना और फिर इसको क्या करना है, ऐसे आराम से चाप काट देना है। जब आप चाप काटोगे, है ना, उसके बाद जो है कि जो दो चाप है ना, उनका आपस में बीच में एक क्रॉस पॉइंट मिलता है, जहां पर स्पष्ट रूप से क्रॉस पॉइंट मिलता है, वहां पर आपको पेंसिल से ऐसे मार्क कर देना है। अब यहाँ पर मार्क करना जरूरी इसलिए पड़ जाता है कि कभी-कभी हम सी को केंद्र मानकर भी चाप काटते हैं, और दूसरा चीज ये है कि हम सी को बी और ए से मिलाने वाले भी हैं, इसलिए वहां पर मार्किंग करना जरूरी है। जब आप मार्किंग कर लोगे उसके बाद यहाँ पर इसका नामकरण कर देना, ठीक है। इसके बाद तुरंत आपको करना क्या है, सी को बी से मिला देना है, ठीक है, इस तरीके से। और मिलाओगे तो उस समय भी आप नाप सकते हो कि यार ये तीन सेंटीमीटर है बोल के, है ना। तो इस तरीके से यहाँ पर करना, ठीक है। और सी को तुरंत ही आपको ए से भी मिला देना है, आपका ये जो विकर्ण है ना ये भी तुरंत बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको रख कर मिला देना है। और आप चाहो तो तुरंत यहाँ पर इसका जो दूरियां है उसको भी लिख सकते हो। ये पाँच सेंटीमीटर हो गया, ये तीन सेंटीमीटर हो गया, इस तरीके से। अब देखो भाई, सी वाला पॉइंट तो अपन को मिल गया है। अब अपन को कौन सा पॉइंट चाहिए, अपन को डी वाला पॉइंट चाहिए, ठीक है। तो ए से डी तक का जो दूरी है वो कितना है, तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। तो अब अपन को अपना जो प्रकार है उसको कितना फैलाना है, अभी अपन अपने प्रकार को कितना फैलाएंगे, तीन दशमलव पाँच। अब देखो तीन दशमलव पाँच कहाँ पर मिलता है, ठीक है। ये जो आपका तीन है, उसके बाद देखो ये जो पॉइंट है, है ना, ये आपका तीन दशमलव पाँच है। तो मेरे को क्या करना है, यहीं पर इसको रखना है ऐसे, ठीक है, तीन दशमलव पाँच में रखेंगे और इसका जो जीरो पॉइंट है इसको जीरो में पहुंचा दें। पेंसिल का जो नोक है उसको जीरो में पहुंचाएंगे और डिवाइडर का जो नोक है उसको अपन को पांच में रखना है। कौन सा वाला पांच, तीन के बाद जो छोटे छोटे वाला जो पॉइंट रहते हैं ना, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पर रखना है आपको ऐसे। तो ये फैल गया है, ठीक है, तीन दशमलव पाँच फैल गया है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर ए में अगेन इसको रखूंगा, मतलब कि ए को हम फिर से केंद्र मान रहे हैं, ओके। ए को पुनः केंद्र मानेंगे और तीन दशमलव पाँच का त्रिज्या लेके चाप काटेंगे ऐसे। ये चाप कट गया। अब अपन को करना क्या है, बी को केंद्र मानकर फिर से, है ना, बी को फिर से केंद्र मानना है और चार सेंटीमीटर का त्रिज्या लेके चाप काटना है, ठीक है। तो आप चार सेंटीमीटर का त्रिज्या लेना है तो क्या करोगे भाई, अपना जो डिवाइडर है उसको चार सेंटीमीटर तक फैलाओगे और उसके लिए आपको चाहिए स्केल, स्केल को सीधा रखना और डिवाइडर को भी सीधा रखना, ऐसे चार में रखना डिवाइडर का नोक को, और इसको यहाँ पर जीरो।
ठीक है, तो इस तरीके से आपको फैलाना है और फिर यहाँ पर आपको बी में रखना है और ऐसे चाप काटना है। ठीक, चाप काटोगे तो अगेन आपको क्या मिलेगा, क्रॉस पॉइंट मिलेगा। ठीक है, ये वाला, ये आपका कौन सा पॉइंट है, डी पॉइंट है। कौन सा पॉइंट है, डी। ठीक है, तो यहाँ पर नामकरण कर देंगे। इसके बाद क्या करना, देखो आपका रचना तो हो गया भाई, है ना, यहाँ पर रचना वाला जो भी काम था वो तो हो गया है एक तरह से देखा जाए तो। अभी इसको पूरा करना है। ठीक, तो मैं इसको थोड़ा सा इधर साइड कर देता हूँ। ठीक है, और इसको अपन क्या करते हैं, यहाँ पर मिलाते हैं। डी को क्या करोगे, पहले ए से मिलाना, फिर उसके बाद किससे मिलाओगे, बी से मिलाओगे, फिर उसके बाद किससे मिलाना है, सी से मिलाना है। ठीक है, तो डी को आपको तीन पॉइंट से मिलाना रहता है। अब देखो यहाँ पर आपका जो है कि ए बी सी डी जो चतुर्भुज है वो बन गया है। अभी यहाँ पर कुछ चीज अधूरा है। क्या चीज अधूरा है, यहाँ पर हमने कुछ भुजाओं का दूरी को नहीं बताया। जैसे ए डी है, ए डी जो भुजा है उसकी दूरी कितना है, देखो यहाँ पर ए डी भुजा की दूरी है तीन दशमलव पाँच, तो उसको अपन क्या करते हैं यहाँ पर लिख देते हैं भाई, ये क्या है तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर ऐसे। और ये जो वाला विकर्ण था बी डी विकर्ण, ये कितना था चार सेंटीमीटर, तो मैं यहाँ पर चार सेंटीमीटर ऐसा लिख देता हूँ। ठीक है, तो ये तो दूरियां हो गया। अपना जो प्रश्न है उसमें अपन को सी डी भुजा की लंबाई पूछा था। क्या पूछा था, सी डी भुजा की लंबाई, तो उस लंबाई को भी आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा। तो अपन क्या करेंगे, यहाँ पर इसको रखेंगे ऐसे और इसकी लंबाई कितनी है उसको अपन नाप लेंगे। तो देखो आपका स्केल में एक मिली सेंटीमीटर का डिफरेंस आ सकता है, नहीं तो यहाँ पर अपन को दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर मिल रहा है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर बोल के। ठीक है, और चूंकि ये हमारे प्रश्न में एक उत्तर की तरह है, इसलिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पर यहाँ सी डी बराबर दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर ऐसे आपको लिखना है। ठीक है, अब इतना करने के बाद एक चीज और बच जाता है और वो चीज क्या है, रचना का पद। ठीक है, क्या बच गया है, रचना का पद, तो उसको भी अपन को लिखना रहता है। ठीक है, उसके बिना आपका जो उत्तर है ना वो कंप्लीट नहीं होता। आपको बताना रहता है यार कि मैंने ये रचना कैसे किया है। ठीक है, तो जैसे जैसे किए उसको लिखना रहता है। ठीक है, ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत क्या है। तो चलो इसको कैसे लिखना है उसको देख लेते हैं। चलो रचना के बाद आपको कैसे लिखना है उसको देखो और सीखो। ठीक है, तो सबसे पहले आपने क्या किया, हमने क्या किया, ए बी भुजा बनाया। ठीक है, तो उसी को लिख रहे हैं ए बी रेखाखंड चार सेंटीमीटर खींचा। ये आपका पहला स्टेप हो गया। ओके, सेकंड स्टेप हमने क्या किया उसको देखो। सेकंड स्टेप हमने क्या किया, ए से पाँच सेंटीमीटर का त्रिज्या लेके चाप काटा और बी से तीन सेंटीमीटर का त्रिज्या लेके चाप काटा। ठीक है, तो उसको हम कैसे लिखेंगे, ए तथा बी को केंद्र मानकर, केंद्र मानकर क्रमशः, क्या लिखोगे, क्रमशः पाँच सेंटीमीटर तथा तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का चाप काटा, जिससे बिंदु सी प्राप्त हुआ, जिसे ए तथा बी से मिलाया। देखो जो किए हो उसी को लिख रहे हैं, है ना। ए से पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या का चाप काटे, बी से तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का चाप काटे, बिंदु सी प्राप्त हुआ, उसको हमने ए और बी से मिलाया। ठीक है, तो जो किए हो उसी को लिखना रहता है। ओके, उसके बाद जो तीसरा पॉइंट है वो क्या किए देखो, पुनः ए तथा बी को केंद्र मानकर क्रमशः ए से डी के लिए तीन दशमलव पाँच और बी से चार सेंटीमीटर, समझ आ रहा है? ठीक है, तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर तथा चार सेंटीमीटर त्रिज्या का चाप काटा, जिससे बिंदु डी प्राप्त हुआ, जिसे ए पहले ए से मिलाए, बी फिर बी से मिलाए तथा सी से मिलाया। ठीक है, यही किए। चौथा स्टेप क्या लिखोगे, प्राप्त चतुर्भुज ए बी सी डी अभिष्ट चतुर्भुज है, अभिष्ट चतुर्भुज है, ठीक है। इस तरीके से आपका जो रचना के पद है उसको आपको कंप्लीट करना है। और यहाँ पर आपको सी डी भुजा की लंबाई पूछा था तो उसको आपको अलग से लिखना है, ठीक है, और रचना के पद लिखना है। तो इस तरीके से आपका ये रचना जो है कि कंप्लीट होता है, ठीक है। अब जो नेक्स्ट प्रश्न है उसको भी देखते हैं। अब हम प्रश्न नंबर दो को देखते हैं। प्रश्न नंबर दो भी पहले प्रश्न के जैसा ही है, ध्यान से देखिए। चतुर्भुज पी क्यू आर एस बनाइए जिसमें पी क्यू चार दशमलव दो सेंटीमीटर, क्यू आर तीन दशमलव छः सेंटीमीटर, पी एस चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ये तीनों क्या है, भुजाएँ हैं, ठीक है। पी आर छः सेंटीमीटर तथा क्यू एस पाँच दशमलव सात सेंटीमीटर। चलिए देखिए प्रश्न नंबर दो। प्रश्न नंबर दो में क्या है, चतुर्भुज पी क्यू आर एस बनाइए जिसमें पी क्यू बराबर चार दशमलव दो सेंटीमीटर, क्यू आर बराबर तीन दशमलव छः सेंटीमीटर, पी एस बराबर चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर। ये तीनों क्या है, भुजाएँ हैं, ठीक है। उसके बाद विकर्ण पी आर बराबर छः सेंटीमीटर तथा क्यू एस बराबर पाँच दशमलव सात सेंटीमीटर हो। तो यहाँ पर हमें डायरेक्टली पाँच जानकारी दी गई है जिसके बेसिस पर हम चतुर्भुज की रचना कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो यहाँ पर सबसे पहले तो हल लिख लेते हैं, उसके बाद जो जो जानकारी दिया है उसको लिख लेंगे। दिया है चतुर्भुज पी क्यू आर एस में पी क्यू बराबर चार दशमलव दो सेंटीमीटर, क्यू आर बराबर तीन दशमलव छः सेंटीमीटर, पी एस बराबर चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर, पी आर बराबर छः सेंटीमीटर तथा क्यू एस बराबर पाँच दशमलव सात सेंटीमीटर। इसके बाद अपन को करना क्या है, इसके बाद अपन को रफ चित्र बनाना है, ठीक है। ये जो जानकारी है उसके आधार पर हमें क्या करना है, रफ चित्र बनाना है। तो रफ चित्र आप इधर साइड में कहीं पर भी बना सकते हो, जहां पर भी आपका जो पृष्ठ है उस पर जगह खाली रहेगा वहां पर बना लेना, ठीक है। तो मैं यहाँ पर साइड में बना रहा हूँ। एक सिंपल सा आपको चतुर्भुज बना लेना है इस तरीके से। और हमेशा की तरह क्या करना है, जो आपका पहला भुजा दिया रहेगा उस भुजा को यहाँ पर आधार लेना है। ये पी क्यू आर और ये एस, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करना है, इसकी जो लंबाई है उसको हम इस तरीके से लिख लेंगे, चार दशमलव दो सेंटीमीटर, ठीक है। क्यू आर कितना है, तीन दशमलव छह सेंटीमीटर, ठीक। एस आर, यहाँ पर एस आर कहीं पर है क्या, नहीं है, ठीक है, तो उसको छोड़ देते हैं, okay. P S, P S कितना दिया है अपन को, चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर दिया है, तो उसको भी लिख लेते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या दिया है, पी आर, पी आर की लंबाई कितना दिया है, छह सेंटीमीटर, यहाँ पर देखो छह सेंटीमीटर है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ छह सेंटीमीटर, ओके। और उसके बाद क्यू एस, ये जो आपका क्यू एस है इसकी लंबाई कितनी दी है, पाँच दशमलव सात सेंटीमीटर। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, रफ चित्र बना लेना है, नीचे में आपको रफ चित्र ऐसा लिख भी देना है, ठीक है। ये सब होने के बाद हम तो सबसे पहले आपको क्या बनाना पड़ेगा, आधार भुजा को बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो आधार भुजा बनाने के लिए क्या करना है, अपना स्केल को इस तरीके से रखना और यहाँ पर आपको चार दशमलव दो यहाँ पर देख लेना, ठीक है, ओके। यहाँ पर आराम से देखना, ये चार रहेगा, उसके बाद एक और दो, तो यहाँ पर जो दो वाला पॉइंट है वहां पर आप जो है कि ऐसे मार्किंग कर लो और इसको फिर क्या कर लो, जीरो तक ले जाओ। देखो रेखाखंड खींचने का अपना अपना डिफरेंट तरीका है, सबसे बेस्ट तरीका क्या है ये बता तो देखो ये चार दशमलव दो है, यहाँ पर आप जो है कि नोक को रखो और ऐसा मार्क थोड़ा सा गड़ा दो, ठीक है। और उसके बाद ये जो आपका जीरो वाला पॉइंट है ना, यहाँ पर भी गड़ा दो। ऐसा गड़ाने से क्या होगा, जब हम लोग यहाँ पर रख के ऐसे चाप काटेंगे, ओके, तो एकदम परफेक्ट जगह में अपना जो प्रकार है वो जो है कि रखते बनेगा। इसलिए यहाँ पर आप जो है कि क्या करना है, ऐसे गड़ा देना है, ओके। पहले भी गड़ा सकते हो, बाद में भी गड़ा सकते हो, इस तरीके से गड़ा देना। और फिर इसके बाद क्या करना है, यहाँ पर जो भुजा है आपका उसका नामकरण करना, पी क्यू हो गया, यहाँ पर चार दशमलव दो सेंटीमीटर का है तो चार दशमलव दो सेंटीमीटर लिखना है। इसके बाद यहाँ पर भी देखो आप आर को भी प्राप्त कर सकते हो, एस को भी प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। आर को कैसे, देखो पी से आर तक का दूरी पता है और आपका क्यू से आर तक का दूरी भी पता है, तो यहाँ पर आर को तो प्राप्त कर सकते हो, ठीक। उसी तरीके से पी से एस तक का दूरी ये चार दशमलव पाँच और क्यू से एस तक का दूरी पाँच दशमलव सात भी दिया है, तो यहाँ पर आप एस को भी प्राप्त कर सकते हो, लेकिन हमेशा की तरह आर पहले आया है इसलिए हम क्या करेंगे, आर को पहले प्राप्त करेंगे फिर एस को प्राप्त करेंगे, ओके। तो क्या करना है यहाँ पर देखो, अपना स्केल को ऐसे रखना सीधा, ठीक है, और फिर अपना जो डिवाइडर है, है ना, डिवाइडर का जो नुकीला हिस्सा है ना उसको क्या में रखना है अपन को, छह में रखना है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर छह सेंटीमीटर त्रिज्या लेना है, पी से आर छह सेंटीमीटर है, इसलिए जो अपना डिवाइडर है उसको कितना फैलाना है, छह सेंटीमीटर फैलाना है, ओके।
ठीक, तो ऐसे रखेंगे और इसको मतलब जो पेंसिल का नोक है उसको जीरो में रखना, ठीक है, और डिवाइडर का जो नोक है उसको कहाँ पर रखना है अपन को, छह में रखना है। तो इस तरीके से छह में फैला लेना, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करोगे, यहाँ पर जो अपने ये गड्ढा बनाए थे वहां पर रखना और फिर सामने की डायरेक्शन में ऐसे चाप काट लेना, ठीक है। फिर से एक बार बता रहा हूँ आपको, एक ही बार करना है। मैं यहाँ पर डबल ट्रिपल इसलिए कर रहा हूँ कि वो अच्छे से दिखे। इसके बाद क्या करना है अपन को, देखो P से अपन ने चाप काट दिया छह सेंटीमीटर का। अब क्या बच गया, Q से तीन दशमलव छह सेंटीमीटर का ये वाला चाप बचा है, ठीक है। तो अपन अगेन ऐसे रखेंगे स्केल को, ये आपका तीन, उसके बाद तीन दशमलव पाँच, उसके बाद ये वाला जो नेक्स्ट वाला पॉइंट है वो क्या है, तीन दशमलव छह। तो अपन को क्या करना है, तीन दशमलव छह में रखना है डिवाइडर का नोक को, और पेंसिल को क्या में रखना है, जीरो में रखना है, ओके। इस तरीके से रख लेंगे और फिर इस क्यू में रख के ऐसे इसको चाप काट देना। अब यहाँ पर जो क्रॉस पॉइंट मिलेगा उसको एकदम ध्यान से ऐसे पेंसिल से ही थोड़ा सा पॉइंट आउट कर लेना, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर नामकरण करना, ये आर हो गया बोल के, और फिर स्केल को रखना, आर को क्या करना है, क्यू से मिलाना है, ठीक है। जैसा स्टेप अपना रहा हूँ वैसा आपको अपनाना है और वैसा ही लिखना है, ठीक है। ज़्यादा हड़बड़ी करते हैं ना तो गड़बड़ हो जाता है, इसलिए जो जो स्टेप है उसको अच्छे से याद रखना, ठीक है। ऐसे रख के फिर यहाँ पर अच्छे से मिला लेना इस तरीके से, ओके। तो ये अपना हो गया। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ये छः सेंटीमीटर है बल्कि, और यहाँ पर मैं तीन दशमलव छः सेंटीमीटर इसको भी लिख देता हूँ, ठीक। अब क्या बच गया, अब अपन को एस प्राप्त करना है। एस के लिए पी से चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या का चाप काटना है और क्यू से पाँच दशमलव सात सेंटीमीटर का चाप काटना है, ठीक है। तो अगेन स्केल को कैसे करना है, आपको ऐसे प्लेन रखना, ठीक है। और डिवाइडर को कितना फैलाएंगे, अभी मेरे को P से चाप काटना है, ओके। तो कितना फैलाना पड़ेगा, चार दशमलव पाँच, ठीक। तो यहाँ पर देखो ये चार है, ओके। उसके बाद ये जो बीच में रहता है वो चार दशमलव पाँच है ना, आपको पता होगा अच्छा से, आठवीं कक्षा के बच्चे हो तो। और इसको आपको चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर तक फैला लेना है। फिर उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पर P में रखना और इस डायरेक्शन में चाप काटना, क्योंकि आपको S इसी डायरेक्शन में मिलेगा, ठीक है। अब क्या करना है, अपन को पाँच दशमलव सात सेंटीमीटर का त्रिज्या लेना है, ठीक है ना। तो अगेन यहाँ पर इसको रखना है, ये आपका पास छः पाँच, ठीक है, पाँच दशमलव पाँच, उसके बाद पाँच दशमलव छः और इस सात, ठीक। समझ आ रहा है कैसे करना है। ये आपका पाँच है, उसके बाद यहाँ पर बीच में क्या मिलता है, बड़ा वाला लाइन, ये पाँच दशमलव पाँच, उसके बाद दो लाइन और आगे जाना, ठीक है। तो दो लाइन और आगे जाओगे तो वही आपका क्या हो जाएगा, पाँच दशमलव सात हो जाएगा। तो इस तरीके से इसको फैलाना। फिर उसके बाद क्या करना है, क्यू में रखना है, यहाँ पर ऐसे इसको चाप काटना है, तो आपको क्या मिल जाएगा, यहाँ पर क्रॉस पॉइंट मिलेगा, है ना।
तो ये जो क्रॉस पॉइंट है यही आपका क्या हो जाएगा, एस है। तो इस तरीके से, ठीक है। इसके बाद क्या करना है अपन को, स्केल को ऐसे रखना और एस को आपको जो तीन शीर्ष है उससे मिलाना है। ये आप इससे मिला दिए, ठीक है। तो आपको क्या मिल जाएगा, पी एस मिल जाएगा। उसके बाद आपको क्यू से मिलाना है तो आपको क्या मिल जाएगा, क्यू एस मिल जाएगा, जिनकी मदद से हमने एस को प्राप्त किया है, ठीक है। इसके बाद अपन को आर से मिलाना है, क्योंकि देखो अपन को चतुर्भुज को पूरा करना है ना। आर से नहीं मिलाओगे तो चतुर्भुज पूरा कैसे होगा भाई। तो इस तरीके से यहाँ पर कर लेना, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करना, ये जो आपकी भुजा है ना उसकी लंबाइयों को इस तरीके से आपको लिखना है। समझ आ रहा है कैसे दिख रहा है, वैसे लिखना, ठीक। और ये आपका पाँच दशमलव सात है, तो यहाँ पर मैं पाँच दशमलव सात सेंटीमीटर ऐसे लिख देता हूँ। अब ये वाला जो भुजा है इसकी लंबाई ना तो अपन को दिया है और ना ही हमारे प्रश्न में प्राप्त करने बोला है, ठीक है। तो अपन भी यहाँ पर उसको कंझट नहीं करेंगे, उसमें कितना लंबाई का है उसको नहीं लिखेंगे, ठीक है। अब अपन कौन सा स्टेप बच गया है, अपना सिर्फ एक स्टेप बच गया है, रचना के पद को लिखना। क्या बच गया है, रचना के पद को लिखना बच गया है। तो यहाँ पर मैं इसको ऐसे रख लेता हूँ थोड़ा सा साइड, ताकि मुझे जगह मिल जाए, और यहाँ पर हम रचना के पद को लिखेंगे, ठीक है। देखो जो आप करते हो ना उसी को लिखना रहता है, ठीक है। बस थोड़ा सा सिस्टमेटिक वे में लिखना रहता है, है ना। रचना के पद यहाँ पर लिख देना ऐसे, फिर डैश कर देना, पहला स्टेप लिखना, क्या लिखोगे भाई, पी क्यू रेखाखंड है ना, बराबर चार दशमलव दो सेंटीमीटर खींचा। देखो जब आप भुजा बनाते हो ऐसे तो उसको खींचा बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसको, खींचा, ठीक है। भुजा बनाते हैं डायरेक्टली तो उसको खींचा बोलते हैं ना। पी तथा क्यू को केंद्र मानकर, केंद्र मानकर, अब इसको समझो, जहां पर आप डिवाइडर का नोक को रखते हो ना उसको केंद्र मानना बोलते हैं। क्या बोलते हैं, केंद्र मानना, ठीक है। केंद्र मानकर क्रमशः 6 सेंटीमीटर, देखो P 6 सेंटीमीटर था है ना, तो 6 सेंटीमीटर ये P पहले है तो क्रमशः में P का जो वैल्यू है वो पहले आएगा, है ना। 6 सेंटीमीटर तथा तीन दशमलव छह, तीन दशमलव छह सेंटीमीटर त्रिज्या। अब त्रिज्या का मतलब क्या है, हमने डिवाइडर को उतना फैलाया था, ठीक है। तो डिवाइडर को आप जितना फैला रहे हो ना उसको त्रिज्या लेना बोलते हैं ना। तो त्रिज्या का चाप काटा, देखो चाप को क्या बोलते हैं, काटना बोलते हैं। चाप को क्या बोलते हैं, काटना। तो चाप काटा ऐसा लिखोगे, ठीक है। चाप काटा तो बिंदु आर प्राप्त हुआ, जिसे P तथा Q से मिलाया। ठीक है, तो इस तरीके से अपन को इसको लिखना है। ये सेकंड स्टेप हो जाएगा। उसके बाद तीसरा स्टेप लिखना है। तीसरा स्टेप हमने क्या किया भाई, देखो तीसरा स्टेप अपन ने क्या किया, फिर से P को केंद्र माने, चार दशमलव पांच सेंटीमीटर का त्रिज्या लिए और चाप काटे। फिर से Q को केंद्र माने और पांच दशमलव सात सेंटीमीटर का त्रिज्या लिए और चाप काटे, तो एस मिला है ना। इसी को लिखना है। तो क्या लिखोगे यहाँ पर, पुनः P व Q को केंद्र मानकर क्रमशः चार दशमलव पांच सेंटीमीटर तथा पांच दशमलव सात सेंटीमीटर त्रिज्या का चाप चाप काटा। ठीक है, तो एस बिंदु मिला जिसे P, Q तथा R से मिलाया। ओके, प्राप्त चतुर्भुज चतुर्भुज P Q R S अभिष्ट चतुर्भुज है। अभिष्ट मतलब क्या, चाही गई। ठीक है, अभिष्ट चतुर्भुज है। तो इस तरीके से ये वाला भी कंप्लीट होता है। अब जो तीसरा नंबर का प्रश्न है उसको भी देख लेते हैं। चलिए चलिए यहाँ पर देखते हैं प्रश्न को ध्यान से देखो। पहला जानकारी, दूसरा जानकारी और ये तीसरा, ठीक है, ये चौथा और ये अपन को पांचवा। तो यहाँ पर टोटल पांच जानकारी अपन को दिया हुआ है ना। अब अपन को क्या करना है, रचना करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो आप हल लिख लेना, ठीक है, फिर उसके बाद दिया है लिखना और फिर चतुर्भुज का नाम लिखना, चतुर्भुज ए बी सी डी में ऐसा। फिर उसके बाद जो जो जानकारी दिया है ए बी, ये ए बी क्या है आपका भुजा है। कैसे पता चलता है, देखो ए बी, ठीक है, तो यदि लाइन से है तो वो क्या है, भुजा है, है ना। तो ए बी क्या है अपना भुजा, ठीक है। बी सी तीन दशमलव एक सेंटीमीटर, ये भी क्या है, भुजा है, ठीक है, बी सी। उसके बाद अपन को सी डी दिया है, ये भी क्या है आपका भुजा है, क्यों, क्योंकि सी के बाद डी आ रहा है, ओके।
अब यहाँ पर जो ए सी दिया है, ए के बाद सी, देखो ए के बाद बी आना चाहिए, लेकिन यहाँ पर ए के बाद सी आ रहा है, एक को छोड़कर, तो ऐसा वाला क्या होता है, विकर्ण होता है, ठीक है। तो अपन को कितना दिया विकर्ण, चार दशमलव नौ सेंटीमीटर, ठीक है, तथा बी डी बराबर चार दशमलव छह सेंटीमीटर। तो पिछला जो दो प्रश्न अपन ने बनाया है ना, सेम उसी तरीके का जानकारी इसमें दिया है, कुछ ज्यादा एकदम डिफिकल्ट नहीं है। तो जानकारी को अपन लिख लिए। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो क्या होता है, एक रफ चित्र बनाने का, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एक रफ चित्र बना लेता हूँ इस तरीके से। और यहाँ पर सबसे पहले जो भुजा दिया है ए बी यहाँ पर है ना, उसी को लिख लेते हैं ए बी, उसके बाद सी आएगा, उसके बाद डी आएगा। इसको लाइन से लिखना है, ठीक है। ऐसा नहीं भाई कि ए बी के बाद यदि सी डी दिया है तो यहाँ पर सी डी बना रहे हो, ऐसा नहीं। ए बी लिखे हो तो बी के बाद सी आएगा, सी के बाद डी आएगा, ओके। फिर उसके बाद ये तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर हो जाएगा, ये वाला आपका तीन दशमलव एक सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। और ये वाला आपका सी डी है ना, टू पॉइंट नाइन सेंटीमीटर, ओके। तो इस तरीके से जो जानकारी दिया है उसको आपको लिख देना है। फिर उसके बाद अपन को ए सी बनाना है, ठीक है, और यहाँ पर बी डी बनाना है। इस तरीके से बना लेंगे। ए सी की लंबाई कितना दी है, फोर पॉइंट नाइन दी है, तो अपन यहाँ पर लिख देते हैं फोर पॉइंट नाइन, ठीक है। और यहाँ पर बी डी दिया है फोर पॉइंट सिक्स, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ फोर पॉइंट सिक्स। तो इस तरीके से आपको रफ चित्र बनाना है, नीचे में आपको रफ चित्र ऐसा लिख भी देना है, ठीक है। ये आपको क्लियरिटी दे देता है चेक करने वाले को कि यार ये वाला जो है कि रफ चित्र है। अब जो है कि आपका रफ चित्र बन गया है, तो जो रचना है ना वो रफ चित्र के आधार पर अपन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर रख लिया, ऊपर में मैं चित्र को देखकर यहाँ पर रचना को करने वाला हूँ। देखो अब क्या करना है अपन को, ये चतुर्भुज की रचना करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें कौन सा भुजा बनाना है, जो सबसे नीचे में आपने बनाया, ठीक है। यदि हम ऐसे देखें, ये ऊपर है और ये नीचे, तो जो नीचे में जो भुजा है उसको आपको पहले बनाना है, ओके। तो यहाँ पर ए बी तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, स्केल को ऐसा रखूंगा, ठीक है, आपको दिख रहा होगा, है ना। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आप जो जीरो वाला पॉइंट है यहाँ पर ऐसा मार्किंग कर लेना। कैसे मार्किंग करोगे, ऐसे करके, ठीक है, थोड़ा सा मार्किंग कर लेना। और यहाँ पर जो तीन है उसके बाद ये छोटे छोटे तीन दशमलव पाँच, ओके। तो यहाँ पर आपको पहुँचना है और यहाँ पर भी मार्किंग कर लेना और फिर इसके बाद इसको ऐसे खींच लेना। देखो मार्किंग का मतलब क्या होता है, चिन्ह बनाना होता है। तो आप जो है कि पेंसिल से बना लेना। उसके बाद क्या करना, यहाँ पर जो डिवाइडर है उसका नोक को रखना और गड़ा देना, ठीक है। और यहाँ पर जीरो में भी गड़ा देना। इससे क्या होगा ना, चाप काटने में आसानी होगा। उस गड्ढे में आपको नोक को रखना है, इधर उधर खिसकाना नहीं है। तो इस तरीके से हम सबसे पहले जो आधार भुजा है उसको बना लेंगे, उसका नामकरण करेंगे और यहाँ पर उसका ना जो सेंटीमीटर है मतलब लंबाई है उसको भी लिख देंगे। अब यहाँ पर देखो चित्र को, ठीक है। ए से सी तक का दूरी पता है चार दशमलव नौ, बी से सी तक का दूरी है तीन दशमलव एक, ठीक है। इसका मतलब अपन सी को प्राप्त कर सकते हैं। अब ए से डी तक का दूरी को देखो, आपको पता है क्या? नहीं पता, ठीक है। भले ही यहाँ पर देखो बी से डी तक का दूरी पता है, लेकिन ए से डी तक का दूरी तो नहीं पता, तो अपन डी को प्राप्त नहीं कर सकते यहाँ पर, ओके। यहाँ पर अपन सबसे पहले सी को प्राप्त करेंगे। तो उसके लिए आपको करना क्या है, क्या करना है देखो, ए से आपको चाप काटना है। कितने का काटना है? ए से चाप काटना है चार दशमलव नौ का, ठीक है। तो स्केल को ऐसे रखना, ठीक। इसका जो नोकीला वाला हिस्सा है उसको कहाँ पर रखोगे, पाँच से जस्ट एक पहले, वही जो है कि आपका चार दशमलव नौ होगा, है ना। ये चार हो गया, ये पाँच हो गया, उसके बाद आपको चार पॉइंट और आगे जाना है, तो कहाँ पर पहुंचोगे, पाँच से जस्ट पहले एक, ठीक है। और इसका जो नोकीला है पेंसिल का, उसको कहाँ पर रखोगे, जीरो में। तो इस तरीके से आपका जो डिवाइडर है ना वो चार दशमलव नौ फैल जाएगा, ठीक है। इसके बाद क्या करना, इसको कहाँ पर रखेंगे, ए में रखेंगे। ए में क्यों रखेंगे भाई, ए से ही तो दूरी लेना है ना चार दशमलव नौ, तो क्या करोगे, ए में रखोगे, ठीक। फिर उसके बाद ऐसे इसको चाप काटना, कट गया चाप, ठीक है। अब क्या करना है अपन को, बी से चाप काटना है, कितने का, तीन दशमलव एक का। तो अगेन स्केल को ऐसे रखो, ये तीन है, तीन के बाद ये दशमलव एक है, यहाँ पर आपको रखना है और इसका नोकीला हिस्सा को जीरो में ला देना है, ठीक है। ये जीरो में आ गया, उसके बाद बी में रखना, ठीक। फिर उसके बाद ऐसे चाप काट देना। चाप काटोगे तो आपको यहाँ पर एक क्रॉस पॉइंट मिलेगा, चाहो तो उसको पेंसिल से क्रॉस कर दो या फिर जो डिवाइडर है ना उससे भी आप जो है कि ऐसे पॉइंट को बना सकते हो, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आपको बनाना ज़्यादा ज़रूरी है, मतलब कि आपको डिवाइडर से गड़ाना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर रख के अभी आपको चाप काटना है। देखो सी से डी तक का दूरी दो दशमलव नौ है, ये चाप काटना पड़ेगा, है ना, इसलिए यहाँ पर डिवाइडर से गड़ा देना, ठीक है। ये हो जाएगा। जब ये कर लोगे उसके बाद क्या कर लेना, ये जो सी है ना इसको आपको बी से तुरंत मिला देना है, ठीक है। ये नहीं कि पूरा जब पॉइंट मिल जाएगा तो मैं मिलाऊंगा, ऐसा नहीं, आपको पहले ही मिला लेना है, ताकि आपको लिखते समय रचना के पद लिखोगे तो उसमें आपको दिक्कत ना आए।
जो कर रहे हो वही आपको क्या करना है, लिखना है। तो भाई सही तरीके से लिखोगे, सही तरीके से बनाओगे तब तो सही तरीके से लिख पाओगे ना, ठीक है। उल्टा पुल्टा बनाओगे और उल्टा पुल्टा लिख दोगे तो हो गया फिर आपका रचना के पद का ऐसी तैसी, ठीक है। तो वैसा नहीं करना, ओके। तो ये हो गया। अब क्या करेंगे देखो, ए से ए से डी के लिए चाप नहीं काटना है क्योंकि ए से डी तक का दूरी आपको नहीं पता, ओके। तो डी कैसे मिलेगा, सी से डी तक का दूरी पता है और बी से डी तक का दूरी पता है, ठीक है। तो अपन को बी से चाप काटना है चार दशमलव छह और सी से चाप काटना है दो दशमलव नौ का, ठीक है। तब जाके अपन को ये डी वाला पॉइंट मिलेगा। तो अभी क्या करेंगे, बी से डी के लिए चाप काटना है चार दशमलव छह का, ठीक है। तो ये अपना स्केल को ऐसे रखना, डिवाइडर का जो नोकीला हिस्सा है उसको कहाँ पर रखोगे, चार, चार दशमलव पाँच, चार दशमलव छह, तो यहाँ पर रखोगे, ठीक है। और उसके बाद इसको जीरो में रखना है ऐसे, इसको कहाँ रखेंगे, बी में रखेंगे क्योंकि बी से अपन को चाप काटना है, ओके। ऐसे ये हो गया। इसके बाद देखो सी से डी तक का दूरी है दो दशमलव नौ, कितना है दो दशमलव नौ, तो इसको अगेन यहाँ पर रखना, ये आपका दो है, दो के बाद ये तीन है, तीन से जस्ट एक पहली है दो दशमलव नौ, ठीक है। तो ऐसे इसको फैला के फैला लेना है। फिर उसके बाद इसको सी में रखना है ऐसे, और ये वाला जो है उसको चाप काटना है ऐसे। जब चाप काटोगे तो आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, क्रॉस पॉइंट मिलेगा, ठीक है। उस क्रॉस पॉइंट को थोड़ा सा मार्किंग कर लेना और यहाँ पर आपको लिख देना है डी। क्या लिख दोगे, डी। अब क्या करना है, ये जो डी है ना इसको अपन को ए बी सी तीनों से मिलाना है। ये मिल गया ए से, उसके बाद डी को किससे मिलाना है, बी से मिलाना है, ओके। फिर उसके बाद अपन को किससे मिलाना है, सी से। तो इस तरीके से आपको मिला देना है ऐसे, ठीक। तो इस तरीके से आप मिला लोगे। उसके बाद जो दूरियां हैं यहाँ पर छूट गया है उसको अपन को लिख देना है। जैसे ये वाला दूरी चार दशमलव छः सेंटीमीटर ऐसा, इसकी लंबाई, ओके। और ये वाला लंबाई आपका 2.9 सेंटीमीटर, ठीक। तो अपन को इतना ही करने बोला है, यहाँ पर किसी भुजा की लंबाई नाप कर बताओ ऐसा अपन को नहीं बोला है, तो उसको करने की जरूरत नहीं है। इसलिए नहीं करना है क्योंकि हो सकता है कि आप जो रचना की हो उसमें लंबाई अलग आ जाए, कोई दूसरा कर रहा है उसमें लंबाई अलग आ जाए और फिर वहां पर गलत हो रहा है, तो जबरदस्ती का उसको मतलब टेंशन लेने की क्या जरूरत, ठीक है। तो जितना बोला जा रहा है ना उतना ही करना है। तो ये चित्र आपका बन जाएगा। इसके बाद आपको क्या लिखना है, रचना के पद को लिखना है, ठीक। तो यहाँ पर आप नीचे भी लिख सकते हो यार, जरूरी थोड़ी ना है कि अपन बगल में ही लिखे, ठीक है। रचना के पद, जहाँ पर एक्चुअल में आपको चित्र बनाने के बाद नीचे में लिखना चाहिए, ठीक है, लेकिन मैं बगल में इसलिए लिखता हूँ कि आपको दिखे कि हम क्या बता रहे हैं बोल के, ठीक है, इसलिए बगल में लिखता हूँ, है ना। अब यहाँ पर पहला स्टेप क्या किया हो ये बताओ। ए बी रेखाखंड बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर खींचा, सबसे पहले यही किए, ठीक है। फिर उसके बाद क्या किए, ए तथा बी को केंद्र मानकर ए से चार दशमलव नौ सेंटीमीटर, यही किए ना, चार दशमलव नौ सेंटीमीटर तथा बी से तीन दशमलव एक, यही है, तीन दशमलव एक सेंटीमीटर क्रमशः। ये क्रमशः हम बाद में भी लिख सकते हैं, ठीक है, पहले लिखना चाहिए, यहाँ पर मानकर क्रमशः, यहाँ पर लिखना चाहिए क्रमशः, लेकिन यदि आप इसको लिख दियो और इसको लिख दियो तो भी बाद में लिखा जा सकता है, ठीक है। मानकर क्रमशः चाप काटा, बिंदु सी प्राप्त हुआ, तो सी प्राप्त हुआ, जिसे ए तथा बी से मिलाया, ठीक है। इसके बाद अपन ने क्या किया, देखो बी को केंद्र मानकर चार दशमलव छह सेंटीमीटर का चाप काटे और सी को केंद्र मानकर दो दशमलव नौ सेंटीमीटर का चाप काटे, तो डी मिला, डी को ए बी और सी से मिलाया, तो उसको मैं लिख रहा हूं, ठीक है। बी तथा सी को केंद्र मानकर क्रमशः चार दशमलव छह सेंटीमीटर तथा दो दशमलव नौ सेंटीमीटर त्रिज्या का चाप काटा, बिंदु डी प्राप्त हुआ। क्या प्राप्त हुआ? बिंदु डी प्राप्त हुआ, जिसे ए बी व सी से मिलाया। चौथा स्टेप लिखना है, प्राप्त चतुर्भुज ए बी सी डी अभिष्ट चतुर्भुज है, अभिष्ट चतुर्भुज है। ठीक है, तो इस तरीके से आपका ये रचना कंप्लीट होता है और ये वीडियो भी कंप्लीट होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस प्रश्नावली से संबंधित जो अभ्यास के प्रश्न हैं, अभ्यास दो, उसको जो है कि नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। उस वीडियो को भी देखना, क्योंकि उससे आपको कुछ नया सीखने जरूर मिलेगा, नहीं तो हमारे बुक में थोड़ी देता अलग से, है ना। तो पूरा वीडियो को देखना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लेना, दोस्तों के साथ शेयर करना। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से पढ़ाई करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.